अपना विटामिन टॉपिक स्टार्ट करने से पहले आपसे कुछ बातें कहना चाहता हूँ। आपसे ये कहना है कि आप एक विद्यार्थी हो और विद्यार्थी के अंदर वो ताकत है कि वह बड़ी से बड़ी सफलता को प्राप्त कर सकता है, किंतु विद्यार्थी बहानेबाजी और आलस्यपन को अपना मित्र बना बैठे हैं। आज आपको तय करना है कि आप बहानेबाजी और आलस्यपन जैसे मित्रों के बहकावे में रहेंगे या अपने माता-पिता, भाई-बहन, यहाँ तक कि खुद के जो सपने हैं उनको पूरा करेंगे। जाग जाओ मित्रों, अपनी भी एक नई पहचान बनाओ, छू लो उस ऊंचाई को जिसे तुम प्राप्त करना चाहते हो। दोस्तों वीडियो पूरा देखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए तथा बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा। वीडियो कैसा लगा ये कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चलिए अब अपने क्वेश्चन की ओर चलते हैं और क्वेश्चन के माध्यम से मैं पूरा विटामिन चैप्टर कवर करूंगा। चलिए अपने पहले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखिए दोस्तों, ये हमारा पहला क्वेश्चन है। इसमें दे रखा है मानव शरीर में vitamin a कहाँ स्टोर होता है। ऑप्शन है किडनी, लीवर, अस्थिमज्जा, इनमें से कोई नहीं। आपका सही जवाब होगा लीवर। लीवर में vitamin a स्टोर होता है। अब यहाँ से जो महत्वपूर्ण तथ्य हैं उनको भी देख लीजिए। vitamin a का केमिकल नेम होता है रेटिनॉल। vitamin a प्राप्त करने का सबसे अच्छा जो सोर्स होता है वो होता है कैरेट यानी गाजर। vitamin a एक पिगमेंट का निर्माण करती है जिसको कहा जाता है रोडोस्पिन पिगमेंट। ये vitamin a की कमी से कुछ बीमारियां होती हैं। तीन बीमारियों को बता रहा हूं जो कि एग्जाम के लिहाज से बहुत ही इम्पोर्टेंट है। पहला है नाइट ब्लाइंडनेस जिसको आप रतौंधी कहते हो, दूसरा है जीरोपथलेमिया और तीसरा है कैरेटोमलेशिया। और यहाँ पर दोस्तों एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन कभी-कभी ये पूछा जाता है कि टीकाकरण के समय बच्चों को कौन सी विटामिन दी जाती है, तो टीकाकरण के समय बच्चों को दी जाने वाली जो विटामिन होती है वो vitamin a ही होता है। और इस विटामिन को इसलिए दिया जाता है ताकि उस बच्चे में जो इन्फेक्शंस है उस इन्फेक्शंस से बच्चे को बचाया जा सके, इसलिए हम इस विटामिन को एंटी इन्फेक्शंस विटामिन भी कहते हैं। तो ये रहा हमारा vitamin a से कुछ महत्वपूर्ण तथ्य। अब चलते हैं अपने दूसरे क्वेश्चन की ओर। ये देखिए हमारा दूसरा क्वेश्चन है। इसमें दे रखा है कौन सा विटामिन हार्मोन्स की तरह भी कार्य करता है। ऑप्शन है vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin D और इनमें से कोई नहीं। तो आपका जो सही जवाब है वो है vitamin d. Vitamin D ये विटामिन की तरह कार्य करने के साथ साथ हार्मोन्स की तरह भी कार्य करता है। अब देख लेते हैं इस विटामिन डी से संबंधित जो अन्य महत्वपूर्ण तथ्य हैं। पहली बात तो ये कि विटामिन डी का केमिकल नेम क्या होता है, ये भी एग्जाम में पूछा जाता है। तो विटामिन डी का केमिकल नेम होता है कैल्सीफेरॉल। यहाँ पर कैल्सी वर्ड से दोस्तों आपको संकेत मिल रहा होगा कैल्शियम की ओर, तो कैल्सी वर्ड कैल्शियम की ओर संकेत करता है और कैल्शियम यानी हड्डियों के लिए बहुत ही उपयोगी होता है। तो हम ये कह सकते हैं कि विटामिन डी हड्डियों वाला विटामिन है। हम विटामिन डी के जो मुख्य सोर्स हैं वो कौन-कौन से हैं? पहली बात तो ये कि milk, egg, non veg, pulse और फिश ऑयल, ये आपके जो चार पांच सोर्स बताए हमने वो मुख्य सोर्स होते हैं विटामिन डी के। विटामिन डी एक ऐसा विटामिन है जिसका फॉर्मेशन हमारे शरीर में भी होता है और वो भी बहुत तीव्र गति से सनलाइट की प्रेजेंट में विटामिन डी का फॉर्मेशन हमारे बॉडी की स्किन जो होती है वो करती हैं और बहुत तीव्र गति से करती हैं, इतना भी जानते रहिए। विटामिन डी से होने वाली जो बीमारी हैं वो कौन सी हैं? पहली पहली बीमारी रिकेट्स है और दूसरी ओस्टियोमलेशिया। जो रिकेट्स नाम की बीमारी है ये बच्चों में होती है। बच्चों में ये बीमारी कैसे पहचानी जाती है? बच-, बच्चों की हड्डियां जब कमज़ोर हो जाएं, उनकी आवाज़ भारी हो जाए, तो इसका मतलब होता है कि वो रिकेट्स के संकेत दे रहे हैं, यानी रिकेट्स बीमारी की तरफ वो संकेत देते हैं। ओस्टियोमलेशिया में वयस्क व्यक्तियों की हड्डियां कमज़ोर हो जाती हैं तो उसको ओस्टोमलेशिया कहा जाता है। अब यहाँ पर हड्डियों की जब बात की गई है तो यहाँ पर देख लेते हैं हड्डियाँ। हड्डियों के अध्ययन से संबंधित जो विज्ञान होता है उसको ऑस्टियोलॉजी कहा जाता है। ये देखिए हमारा तीसरा क्वेश्चन है, इसमें दे रखा है किस विटामिन का रासायनिक नाम टोकोफेरॉल है। ऑप्शन है vitamin B, vitamin E, vitamin C, vitamin K, इनमें से कोई नहीं। आपका जो सही जवाब है वो है vitamin e, यानी ऑप्शन बी आपका सही जवाब होगा। vitamin e से संबंधित अन्य महत्वपूर्ण तथ्य जान लें तो vitamin e प्राप्त करने का जो सबसे अच्छा सोर्स माना जाता है वो क्या है, ये बहुत ज़्यादा एग्जाम में पूछा जाता है। तो आप इतना जानते रहिए कि जो सीड ऑयल होते हैं, यानी कुछ पौधे ऐसे होते हैं जिनके बीज से तेल प्राप्त किया जाता है, तो उन तेल में vitamin e पाया जाता है। तो हम कह सकते हैं कि सीड ऑयल में vitamin e प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। जैसे हम कपास के बीज से तेल प्राप्त करते हैं, सूरजमुखी के बीज से तेल प्राप्त करते हैं, सोयाबीन के बीज से तेल प्राप्त करते हैं, तो ये सब, ये सब इन पौधों से जो तेल प्राप्त होता है उनमें आपका vitamin e प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। vitamin e को अन्य नाम से भी जाना जाता है, जैसे vitamin e को ब्यूटी विटामिन भी कहा जाता है, क्योंकि vitamin e की कमी हो जाने से उम्र से पहले बुढ़ापा जैसी समस्या उत्पन्न होती है।
और vitamin e को रिप्रोडक्शन विटामिन भी कहा जाता है, क्योंकि vitamin e की कमी से बांझपन जैसी समस्या उत्पन्न होती है। तो हम ये भी कह सकते हैं कि vitamin e की कमी से होने वाली बीमारी जो होती है अर्ली एजिंग, यानी उम्र से पहले बुढ़ापा और बांझपन जैसी समस्या। तो इतनी चीज़ें जानते रहिए आप vitamin e से। चलिए अब अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। ये देखिए हमारा चौथा क्वेश्चन है, इसमें दे रखा है निम्न में से किस विटामिन का निर्माण हमारी बड़ी आंत करती है। ऑप्शन है vitamin E, vitamin C, vitamin K, vitamin D. आपका सही जवाब होगा vitamin k. Vitamin k का निर्माण हमारी बड़ी आंत करती है। साथ ही साथ ये भी जानते रहिए कि बड़ी आंत vitamin b12 का भी निर्माण करती है। vitamin b12 और vitamin k का निर्माण हमारी बड़ी आंत करती है। तो बड़ी आंत के तीन पार्ट होते हैं, सिक्कम, कोलोन और रेक्टम। तो इसके कोलोन पार्ट में ही इन दोनों विटामिन का निर्माण होता है। कैसे होता है? क्योंकि इस कोलोन पार्ट में ई कोलाई नाम का एक बैक्टीरिया होता है जो वेस्ट फूड को खाता है और बदले में जब अब बदले में जब वह डेड करता है तो उसके खोल से vitamin k और vitamin b12 प्राप्त होता है। अब vitamin k से संबंधित कुछ और महत्वपूर्ण तथ्य को देखें तो vitamin k का जो केमिकल नाम होता है वो होता है फाइलोक्विनिन। प्राप्त करने का जो मुख्य सोर्स होता है वो होता है ग्रीन वेजिटेबल, चुकंदर, एग और नॉन वेज। vitamin k के जो फंक्शन है उसका मुख्य फंक्शन जो होता है वो होता है ब्लड क्लोटिंग करवाना। और एक बीमारी है जो आपका अनुवांशिक बीमारी कही जाती है वो है हीमोफीलिया। इस बीमारी में भी ब्लड क्लोटिंग नहीं हो पाती, यानी रक्त का थक्का नहीं जम पाता है। और यह हीमोफीलिया नाम की बीमारी को शाही बीमारी के नाम से भी जाना जाता है। इस बीमारी को क्रिसमस डे बीमारी के नाम से भी जाना जाता है। कारण ये है कि हीमोफीलिया बीमारी सबसे पहले शाही परिवार में पाई गई, इसलिए उसको शाही बीमारी भी कहा जाता है। और सबसे पहले इस बीमारी को 25 दिसंबर यानी क्रिसमस डे वाले दिन इस बीमारी की पहचान हुई थी, इसलिए इसको क्रिसमस डे बीमारी के नाम से भी जाना जाता है। तो इतने फैक्ट थे आपके vitamin k से, इनको तैयार कर लीजिएगा। अब चलते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन की ओर और अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये देखिए हमारा पांचवा क्वेश्चन है, इसमें दे रखा है सब्जियों को काट कर धोने से कौन सा विटामिन नष्ट हो जाता है। ऑप्शन है vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin D. आपका जो सही जवाब है वो है vitamin b.
सब्जियों को काट कर धोने से विटामिन बी नष्ट हो जाता है। अगर यहीं पर हम क्वेश्चन को थोड़ा सा बदल दें, ये कहें कि चावल को अधिक धोने से कौन सा विटामिन नष्ट होता है, तो उसका जवाब होगा विटामिन बी वन। दोस्तों, आप सब लोग जानते हैं कि विटामिन बी जो होता है ये मल्टीविटामिन होता है, यानी इसके कई प्रकार होते हैं, जैसे vitamin B one, vitamin B two, vitamin B three, vitamin B five, B six, B seven, इस तरह से ट्वेल्व तक हम जाते हैं। तो अगर उस vitamin B one, B two, B three, B five, six, इन सब के बारे में भी जानकारी लेना चाहते हैं तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और दोस्तों, आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि मेरा यह वीडियो शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और अपने कुछ मित्रों में शेयर कर दीजिएगा। चलिए देख लेते हैं कि यहाँ पर विटामिन बी का जो केमिकल नेम होता है वो क्या होता है। तो विटामिन बी का जो केमिकल नेम होता है वो होता है थायमिन। विटामिन बी के बारे में और सारी जानकारी मैं अगले वीडियो में दूंगा। फिलहाल यहाँ पर इतना ही जानते रहिए कि विटामिन बी का केमिकल नेम होता है थायमिन और इसका जो ये विटामिन बी जो होता है ये एक मल्टीविटामिन होता है, इसके बहुत सारे प्रकार होते हैं। चलिए अब अपने अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। ये देखिए हमारा छठवां और अंतिम क्वेश्चन है। इसमें कहा गया है घाव भरने वाला विटामिन कौन सा है। ऑप्शन है vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin D. आपका जो सही जवाब होगा वो होगा vitamin c. Vitamin c घाव भरने वाला विटामिन कहा जाता है। अब vitamin c से संबंधित कुछ अन्य महत्वपूर्ण जानकारी है उसको भी देख लीजिए। vitamin c का केमिकल नेम होता है एस्कॉर्बिक एसिड। vitamin c प्राप्त करने का जो सबसे अच्छा सोर्स माना जाता है वो होता है ग्रेप्स यानी अंगूर। vitamin c की कमी से जो बीमारी होती है उस बीमारी का नाम है स्कर्वी। इस बीमारी में मसूड़ों में मसूड़ों से खून आने लगता है। अब यहाँ पर vitamin c की थोड़ी सी प्रकृति देखें तो vitamin c एक ऐसा विटामिन है जो ज़्यादा हीट करने पर नष्ट हो जाता है। vitamin c कहाँ कहाँ नहीं पाया जाता है इस चीज़ को देख लें तो vitamin c दूध में नहीं पाया जाता है, vitamin c मीट में नहीं पाया जाता है, यानी मांस जो होता है उसमें vitamin c नहीं पाया जाता है, और जो दूध होता है उसमें भी vitamin c नहीं पाया जाता है। लेकिन vitamin c एक ऐसे जीव का दूध है जिसमें पाया जाता है, जो ऊँटनी का दूध होता है उसमें vitamin c पाया जाता है। तो इतना जानते रहिए कि कोई भी जीव हो तो उस जीव के दूध में vitamin c नहीं पाया जाता, लेकिन ऊँटनी के दूध में vitamin c पाया जाता है। देखिए, दूध को हम संतुलित आहार मानते हैं लेकिन संपूर्ण आहार नहीं मानते हैं। संतुलित आहार <clears throat> मानते हैं लेकिन संपूर्ण आहार नहीं मानते हैं। कारण क्या है? क्योंकि दूध में vitamin c और आयरन यानी एफ ई नहीं पाया जाता है। इसी कारण विटामिन, इसी कारण दूध को संतुलित आहार माना जाता है, लेकिन संपूर्ण आहार नहीं माना जाता है। देखिए दोस्तों, आज का था हमारा ये अपना टॉपिक। आशा करता हूँ कि आप लोगों को वीडियो पसंद में पसंद आया होगा। दोस्तों, अगर हमारा वीडियो पसंद आया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। आज के लिए बस इतना ही। अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ आपसे पुनः मुलाकात होगी। तब तक के लिए धन्यवाद।